हेलो दोस्तों, आज हम देखने वाले हैं कि ऐसी कौन कौन सी exercise है जिन्हें करने से आप अपना वज़न कम कर सकते हैं। आजकल हर कोई पतला होना चाहता है, मोटी और बिना आकार की बॉडी किसी को भी पसंद नहीं होती है। अगर आप भी पतला होना चाहते हैं तो आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि ऐसी कौन सी exercise है जिनको करके आप पतले हो सकते हैं। और exercise के साथ साथ आपको अच्छी डाइट लेना भी बहुत ज़रूरी है, तभी आप पतले हो सकते हैं। तो आज हम आपको कुछ ऐसे ही Workout के बारे में बताने वाले हैं जिनमें कुछ आसान exercise शामिल हैं और जिन्हें आप घर में ही आराम से बिना किसी इक्विपमेंट के कर सकते हैं और जिनको रोजाना करने से आप अपना वजन आसानी से कम कर पाएँगे। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं कि वो exercise कौन-कौन सी हैं और उन्हें आपको कैसे करना है। Number one, side bends with legs up. दोस्तों, वजन कम करने के लिए काफी आसान और इफेक्टिव exercise है जिसका असर आपके पैरों के साथ-साथ आपकी Upper body पर भी होगा और आपकी बॉडी स्लिम और फ्लेक्सिबल बन जाएगी। अब देखते हैं कि इस exercise को आपको कैसे करना है। इसे करने के लिए सबसे पहले जमीन पर एक मैट बिछाकर सीधे लेट जाएँ। अब अपने दोनों पैरों को घुटनों से मोड़ते हुए ऊपर की तरफ उठा लें। अब अपने सर और कंधों को भी जमीन से ऊपर उठा लें और अपने दोनों हाथों को आगे लाके आपस में जोड़ लें। अब आपको अपने हाथों को अपने पैरों के लेफ्ट और राइट दोनों तरफ बारी-बारी से लेके जाना है। जैसे आप दोनों हाथों को पहले लेफ्ट पैरों की तरफ लेके जाएँ और उसके बाद अपने दोनों हाथों को राइट पैरों की साइड में लेके जाएँ। आपको ध्यान रखना है कि हाथों के साथ-साथ आपको अपनी Upper body को भी लेफ्ट राइट लेके जाना है। ऐसा आपको शुरू में 10-10 बार दोनों तरफ से करना है, बाद में आप इसे बढ़ाकर 15-15 बार भी कर सकते हैं। Number two, burpees. दोस्तों, ये exercise भी आपका वजन कम करने के लिए काफी असरदार है। इस exercise का असर आपके पूरे शरीर पर होता है और आपकी बॉडी फ्लेक्सिबल भी बनती है और साथ में आपकी बॉडी को एक अच्छी शेप भी मिलती है और फैट भी कम होता है। अब देखते हैं कि इस exercise को आपको कैसे करना है। इसमें आपको पुशअप्स और जंपिंग दोनों एक साथ करनी होती हैं। पहले ज़मीन पर एक मैट बिछाकर उल्टे लेट जाएँ और उसके बाद अपने दोनों हाथों और पैरों पर अपने शरीर को उठा लें और फिर अपनी बॉडी को नीचे लेके जाएँ, फिर ऊपर लेके आएं। इस तरह से जब एक पुशअप कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद सीधे खड़े हो जाएँ और फिर अपने दोनों हाथों को ऊपर की तरफ उठाते हुए जंप करें। उसके बाद फिर वापस से लेट जाएँ और फिर पुशअप करें। इस तरह से आपको एक पुशअप फिर जंप ऐसा लगातार करते जाना है। शुरू में आपको इस exercise को 15 बार करना है और फिर एक हफ्ते के बाद इसे बढ़ाकर 20 बार करें। Number three, jumping jacks. अपने शरीर को एक अच्छी शेप देने और वजन कम करने के लिए ये exercise भी काफ़ी इफेक्टिव है। इस exercise से आपकी बॉडी फ्लेक्सिबल भी बनती है। अब देखते हैं कि इस exercise को आपको कैसे करना है। इस exercise को करने के लिए पहले ज़मीन पर सीधे खड़े हो जाएँ और फिर अपने दोनों हाथों को ऊपर हवा में उठा लें। अब अपने दोनों पैरों को घुटनों से मोड़ते हुए जंप करें और साथ ही अपने हाथों से भी उसी समय ताली बजाएं। फिर जैसे ही नीचे आएँगे तो उस समय अपने दोनों हाथों को भी नीचे कर लें।
ध्यान रहे कि इस exercise को करते समय आपके कंधे, कमर और सर बिल्कुल सीधे रहना चाहिए। इस exercise को आपको शुरुआत में 10 बार करना है और बाद में आप इसे बढ़ाकर 20 बार भी कर सकते हैं। Number four, upper body lift exercise. दोस्तों, ये exercise भी काफ़ी इफेक्टिव है और इस exercise से आपका फैट भी बर्न होता है और बॉडी फ्लेक्सिबल भी बनती है। अब देखते हैं कि इस exercise को आपको कैसे करना है। इस exercise को करने के लिए पहले ज़मीन पर एक मैट बिछाकर लेट जाएँ। अब अपने दोनों पैरों को घुटनों से मोड़कर ऊपर हवा में उठा लें। अब अपने दोनों हाथों को भी ऊपर हवा में उठा लें। अब अपने हाथों को ऊपर रखते हुए ही अपनी बॉडी को जितना ऊपर उठा सकते हैं उतना ऊपर उठाने की कोशिश करनी है। फिर वापस नीचे लेके जाना है। ऐसा आपको जल्दी जल्दी करना है। ध्यान रहे कि इस exercise को करते समय अपने सर को बिल्कुल सीधा रखें और अपनी कमर को भी ज़मीन से लगाए रखें। शुरू में आपको इस exercise को 10 बार करना है और बाद में इसे बढ़ाकर 15 बार करें। Number five, step back jacks. दोस्तों, ये exercise भी काफ़ी असरदार है। इसे करने से आपकी पूरी बॉडी एक साथ काम करती है और आपकी बॉडी का फैट धीरे धीरे कम होता है। अब देखते हैं कि इस exercise को आपको कैसे करना है। इसे करने के लिए सबसे पहले सीधे खड़े हो जाएँ। अब आपको अपने पैर को एक एक करके पीछे लेके जाना है और उसके साथ अपनी बॉडी को भी नीचे झुकाना है और साथ में आपको अपने दोनों हाथों को भी आगे की तरफ करके ऊपर उठाना है। ऐसा आपको जल्दी जल्दी करना है। ध्यान रहे कि इस exercise को करते समय आपको अपनी कमर और सर को बिल्कुल सीधा रखना है। शुरू में इस exercise को आप पंद्रह बार करें और बाद में इसे बढ़ाकर बीस बार करें। Lateral step reach. दोस्तों, ये exercise भी वजन कम करने के लिए काफ़ी अच्छी है। इस exercise से आपको अपनी बॉडी में एक स्ट्रेच जैसा भी फील होगा और इससे फैट भी बर्न होता है। अब देखते हैं कि इस exercise को आपको कैसे करना है। इसे करने के लिए पहले सीधे खड़े हो जाएँ और अब अपने दोनों हाथों को ऊपर उठा लें और अपने दोनों पैरों को भी दूर दूर कर लें। अब पहले एक स्टेप लेते हुए थोड़ा लेफ्ट की तरफ जाएँ और फिर अपने राइट हैंड से लेफ्ट लेग को छुएँ। उसके बाद एक स्टेप लेते हुए थोड़ा राइट की ओर जाएँ और फिर लेफ्ट हैंड से अपने राइट लेग को छुएँ। इस तरह आपको बारी बारी से अपने दोनों पैरों को छूते जाना है। इस exercise को आपको शुरू में पंद्रह बार करना है और एक हफ्ते के बाद इसे बढ़ाकर बीस बार कर दें। Number seven, plank jacks. ये exercise भी आपके पूरे शरीर के लिए काफ़ी अच्छी है और इस exercise से आपकी बॉडी का फैट भी कम होता है और साथ ही आपकी बॉडी फ्लेक्सिबल भी बनती है। अब देखते हैं कि इस exercise को आपको कैसे करना है। इसे करने के लिए पहले आप ज़मीन पर एक मैट बिछाकर उल्टे लेट जाएँ। अब अपने हाथों को सीधे ऊपर उठा लें और ज़मीन पर रख लें। आपकी upper body का सारा वजन आपके हाथों पर आ जाना चाहिए। अब अपने पैरों को पंजों पर उठा लें और अब आपको अपने पैरों को पहले खोलकर दूर रखना है, फिर उसके बाद उसे वापस में जोड़ लेना है। ऐसा आपको पैरों को उछालते हुए करना है। पहले पैरों को उछाल कर दूर रख लें और उसके बाद से उछाल कर पास ले आएं। ध्यान रहे कि इस exercise को करते समय आपको अपने हाथों को बिल्कुल सीधा रखना है। साथ ही आपका पूरा शरीर भी हवा में बिल्कुल सीधा होना चाहिए। शुरू में इस exercise को आप 10 बार करें और हफ् और एक हफ्ते बाद इसे बढ़ाकर 15 बार करें।
तो दोस्तों, ये थी वो सात आसान सी exercise जिनको आप घर पर ही रोज़ आसानी से करके अपने वज़न को कम कर सकते हैं। तो हमें उम्मीद है कि अगर आप अपना वज़न कम करना चाहते हैं तो आप इन exercise को अपने डेली रूटीन में ज़रूर शामिल करेंगे और साथ ही कमेंट करके हमारे साथ अपने एक्सपीरियंसेस भी ज़रूर शेयर करेंगे। और अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे और आप हफ्ते में दो बार एंटरटेन होना चाहते हैं तो हमारे चैनल हेल्थ एंड Joy को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको लगातार हमारे चैनल से जुड़े सभी अपडेट्स मिलते रहें। तब तक के लिए धन्यवाद।